नमस्का दोस्तों मैं आपका तहर दिल से स्वागर करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल एजिये टेड़ेस में ये चैनल उन सभी दोस्तों के लिए बनाई है जो पार्ट टाइम इंकुन कमाना चाहते हो मैं वीडियो के मद्यूम से कुछ ना कुछ सेयर करता रहूंगा लेवल दिया था उसका क्या हुआ दोस्तों मैंने लास्ट वीडियो में बोला था कि अगर बैंक निफ्ती 38,000 के ब्रेक करेगा तो उसका पहला तार्गेट आए का 38,400 और उसा तार्गेट आए का 38,600 आ सकता है आप चेक कर सकता है कि बैंक निफ्ती अगर किसी ने बैंक निफ्ती उपन होते ही कॉल बाइक किया होता तो उसका प्रॉफित मिल गया होता हमारा पहला तार्गेट 38,400 अच्छी कर लिया फर्स 50 मिनिक के कैंडल में ही उसके बाद फर्स 50 मिनिक की कैंडल के अंदर पूरा दिन या आप यहाँ पर देखोगे तो यह फर्स 50 मिनिक की कैंडल है उसी कैंडल में हमारा फर्स तार्गेट अच्छी कर लिया और उसके बाद पूरा दिन यानि दो बज़े तक उन्स ने वाला उसको भी अच्छी कर लिया और उसके बाद 37,500 का लोबी बना लिया यानि हमारा पूट साइट का लेवल भी अच्छी कर लिया यह अब देखते है कि मंदे के निफ्टी क्या कर सकती है दोस्तों अगर मंदे को बैंक निफ्टी फ्लेट उपनिंग होती है यानि 37,800 और 37,5050 के बीच में अब उसके बाद 37,580 डाउन की साइट में यानि 37,580 डाउन की साइट में बिलेट करती है तो उसका पहला तारगेट आ सकता है 37,500 और दूसा तारगेट आ सकता है 37,300 और अगर दोस्तों 37,300 भी ब्रेक किया तो 37,100 तक बैंक निफ्टी जा सकती है और अगर मालो बैंक निफ्टी ने फ्लेट उपनिंग डेने के बाद 37,850 ब्रेक करती है तो 38,000 तक जा सकती है मालो बैंक निफ्टी अगर ज्यादा गैप अप या गैप डाउन होती है यानि 200 से 300 पॉइंक गैप या गैप डाउन होती है तो हम कुछ नहीं करेंगे हम 30 मिनिट तक वेट करेंगे फ्राइज एक्सम बनने का और अगर फ्राइज एक्सम बनने के बाद जीस तरफ बैंक इसकी अपर की तरफ या डाउन नीचे की तरफ ब्रेक करती है तो हम 100,200 या 200 पॉइंक के लिए हम द्रेक कर सकते हैं